भारत के पीएसयूज अमेजिंग ग्रोथ को शो कर रहे हैं और इसी के चलते भारत सरकार के द्वारा दो बड़े फैसले लिए गए हैं, जिसमें सबसे पहला फैसला है जानी मानी पीएसयू कंपनी Oil India का जो स्टेटस है उसको अब Maharatna status दे दिया गया है और ये इंडिया में किसी भी पीएसयू को मिलने वाला सबसे बड़ा स्टेटस माना जाता है। आप लोग यहां पर देख पाएंगे ये वाली जो खबर है एक दो दिन पहले सामने आई है, Oil India Limited gets the Maharatna status. और इसी के साथ आपको बताना चाहेंगे कि अब भारत में कुल मिला के तेरह Maharatna कंपनीज हमें देखने को मिल जाती हैं। जो पुरानी बारह Maharatna कंपनीज हैं इसमें BHEL, BPCL, Coal India, GAIL India, उसके बाद HPCL, IOCL, NTPC, ONGC, Power Grid, SAIL that is Steel Authority of India Limited, और ये रूरल इलेक्ट्रिफिकेशन कॉर्पोरेशन और पावर फाइनेंस कॉर्पोरेशन जिसको कि पिछले दो तीन सालों में ही Maharatna का स्टेटस दिया गया है, ये भी इस लिस्ट में आ जाती हैं। और अब इस लिस्ट का जो सबसे नया और सबसे लेटेस्ट एंट्रेंट है that is Oil India Limited. Now वैसे तो Maharatna कंपनी का स्टेटस पाने के लिए बड़ी सारी टर्म्स एंड कंडीशंस हैं जो कि सरकार के द्वारा रखी गई हैं, लेकिन जो इसमें सबसे बड़ा और सबसे इंपॉर्टेंट टीएनसी है वो है कि कंपनी का जो नेट प्रॉफिट है वो पांच हजार करोड़ से ज्यादा का होना चाहिए and that too for three consecutive years. ये काफी बड़ी बात है because अगर हम भारत की बात करते हैं, less than forty companies in India have more than five thousand crore profits. और इसमें भी एक और कंडीशन आती है कि कंपनी का जो टर्नओवर है, जो रेवेन्यू है, वो पच्चीस हजार करोड़ से ज्यादा होना चाहिए फॉर थ्री कंसेक्यूटिव ईयर्स। अमेरिका में less than forty companies have more than twenty five thousand crore turnover. तो आप देख सकते हैं कि ये अपने आप में एक काफी बड़ी उपलब्धि है जो कि एक Oil India Limited को दिया गया है विद दी Maharatna status. इतना ही नहीं बल्कि इसी खबर के साथ हमें यह भी देखने को मिला है कि एक और जो हमारी पीएसयू कंपनी है ONGC Videsh Limited, उसको Navratna status भी दिया गया है। तो इन्हीं सब चीजों के बारे में डिस्कस करेंगे कि ये जो कंपनीज हैं ये बेसिकली क्या-क्या काम करती हैं, उसके बाद जो ये स्टेटसेस दिए जाते हैं किस बेसिस पे दिए जाते हैं, सरकार की कौन सी योजना है जिसके तहत इन स्टेटस को दिया जाता है और इसके क्या-क्या मायने और बेनिफिट्स हैं इन कंपनीज के लिए, उसको भी आपके साथ डिस्कस किया जाएगा। चलिए शुरू करते हैं दोस्तों मेरे साथ। मेरा नाम है अनिरुद्ध। यदि आप लोग हमें फॉलो करना चाहते हैं, हमारे लेक्चर्स के अपडेट्स को पाना चाहते हैं, सो प्लीज हमारे टेलीग्राम चैनल को जरूर सब्सक्राइब कीजिए एंड बाकी हमारे अपडेट्स भी आपको यहीं पर टाइम टू टाइम मिलते रहेंगे। शुरू करने के पहले बताना चाहूंगा कि आने वाले इंडिपेंडेंस डे के उपलक्ष्य में pathfinder के सभी कोर्सेज के ऊपर आपको फ्लैट ट्वेंटी परसेंट का डिस्काउंट अवेलेबल करवाया जा रहा है, जिसमें आपको प्रीलिम्स और मेंस की संपूर्ण तैयारी अवेलेबल करवाई जाती है along with your G S, along with your CSAT and along with your test series भी आपको इसी में अवेलेबल करवाई जा रही है। यदि आपने इन कोर्सेज को चेकआउट नहीं किया है, अभी जाइए इसको चेकआउट कीजिए एंड अपनी सूटेबिलिटी के अनुसार आप इन कोर्सेज में एनरोल कर सकते हैं। इसमें उड़ान बैच के साथ आप ऑप्शनल को कंबाइन करके भी ले सकते हैं, जिसमें हिस्ट्री एंथ्रोपोलॉजी, ज्योग्राफी और पीएसआईआर जैसे जो फेमस ऑप्शनल्स हैं वो भी आपके लिए अवेलेबल करवाए गए हैं। अगेन ये पूरा का पूरा जो ऑप्शनल का कॉम्बो है ये आपके लिए अवेलेबल है केवल चौदह हजार तीन सौ पंद्रह रुपए में, और ये सभी प्राइसेस तभी मिलेंगे अगर आप लोग मेरा कूपन कोड ANIUPSC इस्तेमाल करते हैं। इन सभी कोर्सेज में एनरोल करने के जो लिंक्स हैं वो आपको नीचे डिस्क्रिप्शन में दिए गए हैं। ऑल्सो ये आने वाले कोर्सेज में जो जीएस का बैच शुरू होने वाला है मेरे द्वारा आपके लिए कंप्लीट साइंस एंड टेक्नोलॉजी को पढ़ाया जाएगा, जिसमें कि हम लोग space tech, defence tech, biotech और इंफॉर्मेशन टेक जैसे जो इंपॉर्टेंट टॉपिक्स हैं इनको कवर करने वाले हैं। अगेन अगर आपने एनरोल नहीं किया है एक बार इनको चेकआउट जरूर कीजिए, बिकॉज ये इंडिया का सबसे कॉम्प्रिहेंसिव और सबसे अफोर्डेबल जीएस बैच है जो कि आपको कहीं पर भी और देखने को नहीं मिलेगा। ऑल राइट, तो सबसे पहले तो हम लोग देख सकते हैं कि भारत सरकार का जो Department of Public Enterprises है उसके द्वारा ट्वीट किए गए हैं, दो अलग-अलग ट्वीट्स यहां पे किए गए हैं। Honourable finance minister has approved the upgradation of ONGC Videsh Limited to Navratna, and secondly Honorable Finance Minister approved the upgradation of Oil India Limited to Maharatna CPSE. थोड़ी दुख की बात है कि इस तरह के ट्वीट्स को ना तो ज्यादा रीट्वीट्स मिलते हैं और ना ही ज्यादा लाइक्स मिलते हैं। आप यहां पर भी देख सकते हैं और यहां पर भी देख सकते हैं। खैर नाउ अगर हम दोनों कंपनीज की बात करते हैं तो Oil India Limited जिस कंपनी की हम बात कर रहे हैं ये एक Central Public Sector undertaking है। बहुत ही सिंपल शब्दों में कहें तो ये एक psu कंपनी है और psu कंपनी की सिंपल परिभाषा ये होती है कि उसमें कम से कम 51% स्टेक जो है वो बेसिकली गवर्नमेंट के पास होना चाहिए। Oil India Limited की बात करते हैं तो this is engaged in the business of exploration, development and production of crude oil and natural gas, और साथ में क्रूड ऑयल का ट्रांसपोर्टेशन और प्रोडक्शन में भी इसका एक बड़ा रोल होता है। Oil India के इंटरनेशनल प्रेजेंस भी हमें देखने को मिलती है। इसका जो एक्सप्लोरेशन एंड प्रोडक्शन पोर्टफोलियो है इसमें आपको लगभग 10 देशों में 17 ब्लॉक्स देखने को मिल जाते हैं। अगर हम उन देशों की बात करें तो इसमें Libya, Gabon, Nigeria, Yemen, Venezuela, USA, Mozambique, Myanmar, Bangladesh, Russia जैसे देशों में इसकी प्रेजेंस हमें देखने को मिल जाती है। दूसरी कंपनी जिसका स्टेटस अपग्रेड किया गया है that is the ONGC Videsh Limited, जो कि अगेन जानी मानी एंड Maharatna कंपनी ongc की ही एक ओवरसीज आर्म मानी जाती है। ONGC videsh को बनाए जाने का जो मेन पर्पस था वो यही था कि इंडिया जो है वो अगर इंडिया के बाहर जाकर के ऑयल एंड गैस एकरेजेस को प्रोस्पेक्ट करना चाहता है including exploration, development and production, तो वो कर सके। ongc भी, इसका भी अगर आप देखेंगे तो इंटरनेशनल प्रेजेंस काफी ज्यादा फैला हुआ है, बिकॉज इसका तो मेन काम ही यही है कि ये दूसरे देशों में जाकर के ऑयल एंड गैस का एक्सप्लोरेशन और प्रोडक्शन करे। तो इसके द्वारा 32 ऑयल एंड गैस एसेट्स में एक पार्टिसिपेटिंग इंटरेस्ट ओन किया गया है जो कि 15 से भी ज्यादा देशों में फैला हुआ है। इसके कुछ उदाहरण आप देख सकते हैं, ब्राजील, कोलंबिया, क्यूबा, वेनेजुएला, ये इसकी प्रेजेंस लैटिन अमेरिका में है। उसके बाद फार ईस्ट में आप देख सकते हैं वियतनाम, म्यांमार, रशिया, कजाकिस्तान में इसकी भारी प्रेजेंस देखने को मिलती है। अफ्रीका में लिबिया, नाइजीरिया, सूडान, मोजाम्बिक जैसे देशों में इसकी प्रेजेंस हमें देखने को मिल जाती है। और इसके अलावा इसकी प्रेजेंस हमें मिडिल ईस्ट में भी यूएई, सऊदी अरेबिया, इराक, ईरान जैसे देशों में भी देखने को मिल जाती है। Now talking about the Maharatna scheme, तो जो हमने Oil India Limited की बात करी है उसी को Maharatna का status दिया गया है। जो Maharatna की योजना है इसको सरकार के द्वारा 19 मई 2010 को लाया गया था और ये योजना केवल केंद्रीय सरकार की जो पीएसयूज हैं उसके लिए इस योजना को लाया गया था। इस योजना को लाए जाने के पीछे का मेन उद्देश्य ये था कि भारत में आने वाली जो मेजर CPSEs हैं, ठीक है, उनकी ग्रोथ को हम लोग प्रोपेल कर सकें, उनकी ग्रोथ को हम लोग बढ़ावा दे सकें। किसी भी psu को अगर Maharatna status मिलना चाहिए तो उसके लिए बहुत सारी कंडीशंस हैं, बहुत सारी टर्म्स हैं जो कि उनको पूरी करनी पड़ती हैं। नंबर वन, ऑब्वियसली उसको सबसे पहले एक navratna होना पड़ेगा। Navratna status कैसे मिलता है वो भी आपको बताएंगे। नंबर टू, उसका जो एनुअल नेट वर्थ है वो पिछले तीन सालों में कम से कम पंद्रह हजार करोड़ होना चाहिए। उसका जो एनुअल नेट प्रॉफिट है पिछले तीन सालों का लगातार वो कम से कम पांच हजार करोड़ होना चाहिए। पिछले तीन सालों का उसका जो एनुअल एवरेज टर्नओवर है वो भी कम से कम पच्चीस हजार करोड़ होना जरूरी है। और साथ ही में यह भी आवश्यक है कि वो इंडियन स्टॉक मार्केट पे लिस्टेड होनी चाहिए, यानी कि नेशनल स्टॉक एक्सचेंज या बॉम्बे स्टॉक एक्सचेंज पे उसकी लिस्टिंग हमें देखने को मिलनी चाहिए। आप यहां पर देख सकते हैं कि Oil India Limited आपको नेशनल स्टॉक एक्सचेंज पे इसकी लिस्टिंग देखने को मिल जाती है। एंड ऑब्वियसली इसने ये सारी की सारी कंडीशंस को पूरा किया, वो भी आप यहां पर देख पाएंगे, बिकॉज अगर आप देखेंगे तो Oil India का जो हमें एनुअल टर्नओवर देखने को मिला है वो अप्रॉक्सीमेटली इक्यालीस हजार करोड़ का है। जो नेट प्रॉफिट देखने को मिला है वो नाइंटी एट हंड्रेड करोड़ का हमें देखने को यहां पर मिल चुका है। एंड ये वाली जो कंपनी है इसको ऑलरेडी Navratna status पहले ही दिया जा चुका था। अगर हम लोग Navratna status की बात करते हैं तो Navratna status पाने के लिए बेसिकली कुछ पैरामीटर्स हैं जो कि सरकार के द्वारा निर्धारित करे गए हैं, जिसमें कि net worth, net profit, total cost of production, total man power cost, cost of services, capital employed and profit before depreciation वगैरह जैसी चीजों को देखा जाता है। इसमें आपको कम से कम 60 आउट ऑफ 100 का स्कोर प्राप्त करना है और साथ में कंपनी के पास कम से कम चार इंडिपेंडेंट बोर्ड डायरेक्टर्स होने चाहिए। अगर ऐसा हो जाता है तो आपको Navratna status दे दिया जाता है। बताना चाहूंगा कि Navratna status की जो स्कीम है ये सरकार के द्वारा उन्नीस में लाई गई थी ऐसे PSUs को आइडेंटिफाई करने के लिए जो कि बाकी PSU से बेहतर कर रहे हैं और उनकी ग्रोथ को प्रोपेल करने के लिए ये वाली स्कीम को लाया गया था। So in the case of Oil India Limited, ये ऑलरेडी इसके पास Navratna status था, लेकिन अब क्योंकि इसने बाकी शर्तों को भी पूरा कर लिया है इसीलिए अब इसको Maharatna status बेसिकली दे दिया गया है। अगर बात करें कि किसी भी कंपनी को Maharatna status मिलता है तो उसके बेनिफिट्स क्या-क्या हैं, सबसे बड़ा बेनिफिट जो कि एक Maharatna कंपनी को देखने को मिलता है वो ये है कि वो कंपनी अब इक्विटी इन्वेस्टमेंट्स कर सकती है in order to undertake financial joint ventures and wholly owned subsidiaries, और ये मर्जर्स और एक्विजिशंस भी कर सकती है भारत में और अब्रॉड में, subject to a ceiling of 15% of net worth. यानी कि ये किसी और कंपनी के साथ जाकर के मर्जर या एक्विजिशन कर सकती है, जॉइंट वेंचर कर सकती है, subject to a ceiling of 5000 crore. और इसमें सबसे बड़ी बात यह है कि इसको गवर्नमेंट का अप्रूवल बेसिकली अब लेने की आवश्यकता नहीं है। यही सबसे बड़ा प्लस पॉइंट होता है जो कि एक Maharatna कंपनी को मिल जाता है। इसके अलावा जो Maharatna कंपनी का बोर्ड है, it can also structure and implement schemes relating to personnel and human resource management and training. ये ऐसे काम खुद से कर सकता है। एंड साथ ही में company can enter into technology based joint ventures और other strategic alliances among others. इसके लिए भी इसको सरकार से अप्रूवल लेने की आवश्यकता नहीं होती है। जब ये सब आपको रिलैक्सेशंस मिल जाती हैं तभी हमें देखने को मिलता है कि जो ये वाली कंपनीज हैं ये डोमेस्टिक जायंट्स से बढ़ते बढ़ाते फिर ग्लोबल जायंट्स बन जाती हैं। जैसा कि आपने देखा कि बीपीसीएल हुआ, आईओसीएल हुआ, इसकी जो हमें, इनकी जो हमें बहुत सारी डील्स देखने को मिलती हैं, इंटरनेशनल डील्स देखने को मिलती हैं साउथ अमेरिका में, उसके बाद मिडल ईस्ट में, उसके बाद अमेरिका में, हमें बहुत सारी इनकी डील्स देखने को मिल जाती हैं। तो ये बड़ा फायदा है जो कि Maharatna कंपनीज को देखने को मिलता है। Obviously it's a very very amazing खबर। हम यही चाहते हैं कि भारत में और तेजी से और Maharatna कंपनीज ऐड होती रहें। आपकी दोस्तों इस पे क्या राय है हमें डेफिनेटली बताएं कमेंट सेक्शन में। जाने से पहले बताना चाहूंगा कि ऑप्शनल को आप सेपरेटली भी परचेज कर सकते हैं दोस्तों, अगर आप लोग हिस्ट्री, एंथ्रो या ज्योग्राफी या पीएसआईआर ऑप्शनल लेने में इंटरेस्टेड हैं। इसका जो सेपरेट प्राइस है वो केवल और केवल चौरासी सौ बीस रुपए रखा गया है। बाकी एनसीईआरटी बैचेस पे भी हमने डिस्काउंट्स को चलाया है, जिसमें एनसीईआरटी बैच आपको 6110 में मिल रहा है और एनसीईआरटी कॉम्बो बैच आपको मात्र ग्यारह हजार सात सौ अस्सी रुपए में अवेलेबल करवाया जा रहा है। इन बैचेस में एनरोल करने के लिए please do not forget to use the coupon code ANIUPSC. इसी के साथ आपसे लेता हूं विदा। Thank you so much for listening. Stay tuned and stay safe.